तो दोस्तों नमस्कार कैसे आप सब उम्मीद करते हूं कि आप सब बहुत ही बढ़िया होगे उम्मीद टेक्निकल यूटूब चैनल में आप सब का स्वागत है आज क्रिकेट की उपर हम थोड़ा साब बात करेंगे आप सब को मालूम है कि टीम इंडिया आज फाइनल खेल ल इंचावन गेदों में 62 रन पांच चौका और एक छक्का की मदश से बना चुके हैं एक तरफ बंदा खाओ के यहां पे इतना बड़ा स्कोर पहुंचाया और टीम इंडिया चे एक सो च्यालीस पे चार सतर समलो तीन ओबर में पहुंच पाई है कहीं न कहीं यहां पे बहु पांच चौके और एक छक्के की मदश से जहां एक सोर चोड़ पे अकेले खड़े हों के खेले हैं वैपुन का साथ अक्षर पट्रण ने भी बहुत बढ़िया यहां पे दिया है बाद में सिवंदुवे आया है सिवंदुवे ने भी यहां पे बारह गेंदों में 21 बनाया ह है अभी तक में देखा जाए तो दो चौके और एक छक्के की मदश से यानि कि जबर जस्त कहीं न कहीं जो तो यह बहुत यह सांदार सत्र दस्वन तीन ओबर 146 पेचार टीम इंडिया के लिए और अभी वी तीन ओबर बचे हुए हैं तो कहीं न कहीं अभी और रन बनेंग विराटकूली नहीं चलेंगे, यह वो कई प्रेकार की बात हैं लेकिन यहां पर विराटकूली ने प्रूफ कर दिया कि सबसे ज़्यादा टीम इंडिया को जब जरूत होती है तब विराटकूली का बल्ला चलता है, और आज फाइनल में जो कानामा विराटकूली जी ने कि बहुत रहा है उसे बीक में बहुत ही जबघस्थ विराट को चीरा प्रकार्ट कुली को कोई नहीं हरा पाएगा कोई को आगे पिछा नहीं कर पाएगा दोस्तों आपको बता दो कि विराट कोली ने जिस प्रकार से आज खेला है अभी तक में पूरे की पूरे टीम इंडिया की और साथे साथ में पूरे की पूरे जितने भी हमारे डेसवासी 140 क्रोड हिंदुस्तानी है हम लोग इंडियन है सबका दिल जेते लिया है बहुत बहुत धन्यवाद वीराट को लिजी आपको बार बारी हो गया तो सा निराज किया है रोहित सर्माजी जो कैप्टन है हमारे हां के रेशपत सुर्क मर्यादों निराज स्की है लेकिन कोई बात नहीं है अगर विराट कुली जी चल गए अक्सर पटेल जी चल गए सिवंग में चल गए तो हमारे लिए बहुत है अगर 170 भी बना ले कमेंट में जरूर बताईएगा अगर अच्छे लगी हो विराट कुली की पारी तो फिर चैनल को सिस्काइब करके ही जाएगा